bollywood_के_पांच_सबसे_घमंडी और बदतमीज actor जो अपने फैंस को धक्का मारने से लेकर थप्पड़ तक मार चुके हैं। पर इन एक्टरों की bollywood में कोई इज्जत नहीं है, क्योंकि कोई भी डायरेक्टर इन्हें अपनी फिल्मों में काम नहीं देना चाहते हैं। नंबर वन JohnAbraham. दोस्तों, bollywood का वह actor है जिसकी कोई भी फिल्म हिट नहीं होती है, पर इसके शरीर में घमंड कूट कूट के भरा हुआ है। इनका जन्म 17 दिसंबर 1972 को केरल में हुआ था। यह हमेशा गुस्सा और एटीट्यूड में रहता है, मानो यह कहीं का तीस मार खान हो। इसके अंदर इतना घमंड है कि अगर कोई भी फैन इसके पास फोटो खिंचवाने आता है तो यह उसे धक्का मारकर गिरा देता है या हटा देता है। एक बार तो इसने स्टेज पर फैंस को ही उठाकर पटक दिया था और एक बार तो जॉन ने हद ही पार कर दी जब इसने एक महिला को जोर से धक्का दे दिया और फोटो खिंचवाने नहीं दिया। इस चीज से पता चलता है कि इसके शरीर में कितना घमंड और एटीट्यूड भरा हुआ है, इसलिए इनको ज्यादा कोई फिल्म नहीं मिलती है। पर कुछ लोगों के सामने तो ये ऐसी एक्टिंग करते हैं मानो कि इनका दिल सबसे बड़ा हो और यह सबको प्यार करते हो। साल 2014 में इन्होंने शादी कर ली। फिलहाल ये बहुत ही काम नजर आते हैं, क्योंकि bollywood में जिनके भी अंदर ज्यादा घमंड आ जाता है उनका करियर ही खराब हो जाता है। नंबर टू अर्जुन कपूर। दोस्तों, अर्जुन कपूर को bollywood का सबसे गया गुजरा और बेरोजगार actor भी कहा जाता है और यह अपना खर्चा बड़े ही मुश्किल से चलता है। इसके फ्लॉप होने का सबसे बड़ा कारण इसका घमंड था, क्योंकि जब यह bollywood में आया तो सभी इसे पसंद करते थे, पर इसकी इज्जत तब मिट्टी में मिल गई जब इसने ऑन कैमरा रेडियो मिर्ची को थप्पड़ मार दिया था। इस आदमी ने अर्जुन कपूर को कुछ उल्टा सीधा बोल भी नहीं था, उसके बावजूद भी अर्जुन कपूर ने उसे ऑन कैमरा थप्पड़ मार दिया। इस बात से लोग इतना गुस्सा हो गए कि अर्जुन कपूर को बहुत कुछ सुनना पड़ा और वहीं से अर्जुन कपूर का कैरियर बर्बाद होता गया। और अब समय ऐसा आ गया है कि कोई भी डायरेक्ट अर्जुन को फिल्म नहीं देना चाहता। उसके बाद अर्जुन कपूर salmankhan का बहुत बड़ा दुश्मन है, क्योंकि अर्जुन कपूर चोरी चुपके से salmankhan की भाभी के साथ चक्कर चला रहा था और कई सालों तक मल्लिका और अर्जुन कपूर साथ भी रहे और इस बात से salmankhan बहुत खफा है इससे, और इसी वजह से अर्जुन कपूर को कोई काम नहीं देना चाहता है, क्योंकि अगर वह काम देगा तो उसे salmankhan से दुश्मनी करनी पड़ सकती है। इसीलिए अर्जुन कपूर अब छोटे मोटे ऐड में नजर आते हैं, वरना यह बेरोजगार घर पर ही बैठे रहते हैं। नंबर थ्री गोविंद। दोस्तों, अपने समय का वह बेहतरीन actor था जिसे सब पसंद करते थे, पर धीरे धीरे इनका घमंड बढ़ता गया जिससे लोग इनकी फिल्म में देखना बंद कर दिया। और बात तब बढ़ गई जब गोविंदा ने भरी महफिल में एक आदमी को थप्पड़ मार दिया, जिससे लोगों को इतना गुस्सा आया कि उसी दिन से गोविंदा की इज्जत पूरी तरह मिट्टी में मिल गई और इनका कैरियर यहीं पर डूब गया। हाल ऐसा आ चुका है कि घमंड के चक्कर में गोविंदा को अब कोई फिल्म नहीं मिल रहा है और यह अपने पुराने पैसों से काम चला रहे हैं। नंबर फोर शाहरुख खान। दोस्तों, इनके अंदर घमंड के मामले में किसी से कम नहीं है।
भले ही शाहरुख खान अपने पूरे करियर में एक से एक बेहतरीन मूवी की हो, पर इन्होंने कई लोगों का मजाक उड़ाया है और बनाया भी है। यह छोटे मोटे actor कोई अपने सामने कुछ भी नहीं समझते हैं। इन्होंने एक बार सुशांत सिंह राजपूत से लेकर शाहिद कपूर की स्टेज पर ही मजाक उड़ा दिया था। साथ ही शाहरुख खान एयरपोर्ट पर तो किसी आम शख्स को देखना तक क्या उनके साथ फोटो तक खींचना पसंद नहीं करते हैं, पर लोगों के सामने यह ऐसे पेश आते हैं कि यह लोगों से बहुत ज्यादा प्यार करते। नंबर फाइव, salmankhan. दोस्तों, bollywood के भाईजान कहे जाने वाले salmankhan की आज भी कोई फिल्म बनती है तो लोग उसे खूब पसंद करते हैं, पर यह कई छोटे मोटे actor से नफरत भी करते हैं। यह हमेशा किसी न किसी actor के ऊपर पानी फेंक देते हैं या उनका मजाक उड़ा देते हैं। साथ ही यह विवेक ओबेरॉय को तो यह देखना तक पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि विवेक ओबेरॉय को इन्होंने bollywood से और फिल्में दुनिया से salmankhan ने ही निकाल दिया था, क्योंकि विवेक ओबेरॉय ऐश्वर्या से प्यार करता था। salmankhan यह देखना नहीं चाहता था, क्योंकि वह भी ऐश्वर्या को अपना बनाना चाहते थे, इसलिए इन्होंने विवेक ओबेरॉय को फिल्मी दुनिया से बाहर निकलवा दिया और बाद में ना ऐश्वर्या सलमान की हुई और ना विवेक की हुई, लास्ट में अभिषेक की हो गई। साथ ही salmankhan बात बात पर गुस्सा करते हैं और बिग बॉस में आए हुए लोगों के तो झाड़ कर रख देते हैं, तो इससे लोग कहते हैं कि इनके शरीर में कितना घमंड और एटीट्यूड भरा हुआ है। भारत की पांच सबसे बड़ी झुग्गी झोपड़ी, जहां के लोगों की जिंदगी नरक से भी बदतर होती है। यहां पर ना तो सोने के लिए बेड है और ना ही पीने को साफ पानी। घर में इतनी कम जगह होती है कि लोग घुट घुट कर जीते हैं। इन झुग्गी में महिलाएं धंधे का भी काम करती हैं। इस जगह पर चारों तरफ शोर शराबा होता है और लड़ाइयां होती रहती हैं। इसमें नंबर वन पर है धारावी मुंबई। दोस्तों, धारावी मुंबई की झुग्गी दुनिया भर में मशहूर है। मुंबई को सपनों का शहर भी कहा जाता है, पर इसके बगल में एक ऐसा Slum एरिया मौजूद है जहां पर लोग की जिंदगी नरक से खराब है और वह घुट घुट कर अपना गुर्जर यहां पर करते हैं। यहां की व्यवस्था सबसे गंदी व्यवस्था मानी जाती है। धारावी टू किलोमीटर में फैला हुआ है। यहां पर आने वाले ज्यादातर लोग बिहार, बंगाल और छत्तीसगढ़ के रहने वाले हैं, जो अपना गुजर बसर करने के लिए इस मुश्किल भरी जगह पर रहते हैं। यहाँ के ज्यादातर लोग रिक्शा चलाते हैं, साथ ही कहीं और काम करते हैं। धारावी में रहने वाले लोगों में टैलेंट की कोई कमी नहीं है। यहाँ पर 200 से भी ज्यादा दुकानें हैं। साथ ही धारावी पूरे भारत में जितने भी प्लास्टिक आता है उसकी रिसाइकलिंग धारावी के ढाई लाख लोग इसमें काम करके बनाते हैं। धारावी में रहने वाले हर एक बच्चा पढ़ाई करता है। धारावी के अंदर मिट्टी के बर्तन से लेकर कपड़े आदि चीज बनती है जो दुनिया भर में बेची जाती है। इस छोटे से झुग्गी में पंद्रह हजार से भी ज्यादा लोकल मैन्युफैक्चरर शॉप बनी हुई है, जहां पर मजदूर काम करते हैं और वन साल में धारावी में पांच हजार करोड़ से भी ज्यादा रुपए की कमाई करता है। यहां पर काम करने वाले मजदूर हर महीने दस से पंद्रह हजार कमा लेते हैं। यह झुग्गी भारत में इतना फेमस है कि अगर कोई भी विदेशी नागरिक भारत घूमने के लिए आता है तो वह इस झुग्गी में जरूर जाता है। घूमने के लिए इस झुग्गी में bollywood की कई फिल्म की शूटिंग हो चुकी है। गली बॉय से लेकर कई फिल्में इसी जगह पर बनाई गई थी। धारावी में बड़े बड़े मकान नहीं है, पर यहां के लोग बहुत अच्छे हैं और अपने परिवार के साथ एक खुशहाल जिंदगी यहां पर जीते हैं। नंबर दो, भलसवा झुग्गी दिल्ली।
दोस्तों, कूड़े पहाड़ की गोद में बसा हुआ यह झुग्गी, इस जगह पर आप एक घंटे भी नहीं बिता सकते हो, पर फिर भी यहां लोग मजबूरी में रहते हैं। इस झुग्गी में कई सौ या हजार छोटे छोटे घर हैं और उसके बगल में यह इतना बड़ा कूड़े का पहाड़ है जहां पर हद से ज्यादा बदबू आती है। आसपास की हवा इतनी प्रदूषित हो चुकी है कि यहां के अक्सर बच्चे बीमार होते हैं। यह झुग्गी यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। यहां पर रहने वाले लोग दिल्ली के अलग-अलग इलाकों से आते हैं। यहां पर कई और जगह के लोग भी आए हैं। इस जगह पर तो ना तो पानी की व्यवस्था है, ना रहने लायक ठीक जगह है, पर फिर भी लोग अपने परिवार का पेट पालने और जिंदगी बिताने के लिए यहां खुशहाल जिंदगी जीते हैं। इस जगह पर रहने से यह फायदा होता है कि ये लोग अच्छे से अपना गुजर बसर कर लेते हैं और उन्हें किराया नहीं देना पड़ता है। नंबर तीन, नोचिकुप्पम Slum चेन्नई। दोस्तों, यह झुग्गी चेन्नई में बसा हुआ है जो शहर के बिल्कुल बगल में है। यहां पर 1000 से भी ज्यादा लोग बसे हैं, जिसमें ज्यादातर मछुआरे हैं। इन झुग्गी में 5000 से भी ज्यादा लोग गरीबी रेखा से जूझ रहे हैं। उनके पास एक वक्त का खाना तक नहीं होता है। ये सारे लोग मछली पकड़कर उन्हें बड़ी मार्केट में जाकर बेचते हैं और उसी से अपना गुजर बसर करते हैं। साल 2004 में यहां पर सुनामी आई थी। सब कुछ तहस नहस हो चुका था। मैं 2015 में कई दिनों तक यह झुग्गी बाढ़ में डूबी रही, पर बाद में सब कुछ ठीक हो गया। Number four, Rajendra Nagar slum Bengaluru. दोस्तों, IT कहे जाने वाले बेंगलुरु में अकेले ही 570 झुग्गी बस्ती है, जिनमें बेंगलुरु की 20% से भी ज्यादा आबादी रहती है। कुछ लोग तो बेंगलुरु के फ्लावर के नीचे रहते हैं, कुछ लोग लकड़ी के घर बनाकर उसमें रहते हैं, बोरिया की छोटे घर में और बहुत ही मुश्किल भरी जीवन बिताते हैं। पर बहुत जल्द ही राज्य सरकार इन लोगों को अपना घर दे देंगे, फिर हर जगह खुशियां होगी। नंबर पांच, बसंती Slum कोलकाता।